अस्सलाम वालेकुम। 9th क्लास लेक्चर 5 है हमारे पास मिक्सचर्स। सबसे पहले इसकी डिफाइन है हमारे पास Mixture होता क्या है। When two or more elements or compounds mix up physically, ये लफ्ज़ पे गौर करना है, without any fix ratio by mass या fix ratio they form a mixture. जब दो या दो से ज़्यादा एलिमेंट्स या कंपाउंड आपस में मिक्स हों और फिज़िकली, मतलब याद हो आपको तो पीछे हमने कंपाउंड्स पढ़ा था पहले लेक्चर 4 में, वहाँ पे हमने कहा था केमिकली कंबाइन हो और with fix ratio by mass, लेकिन यहाँ पे हम कह रहे हैं फिज़िकली कंबाइन हो और मैस की कोई फिक्स रेशो नहीं होनी चाहिए, तो उससे हमारे पास एक Mixture बनता है। अब नेक्स्ट क्या है, on mixing the components retain their own properties. जब कंपोनेंट्स मिक्स होते हैं ना तो Mixture बनता है, तो कंपोनेंट्स की अपनी खसूसियात Mixture में रहती हैं, ठीक है। The mixture can be separated by physical method into its parent component. आपने Mixture तैयार कर लिया, उसके बाद अब आप चाहते हैं कि उसे सेपरेट कर दें, अलग अलग कर दें दोबारा जिनसे आपने बनाया था, तो आप सिंपली उनको फिजिकल मेथड से अलग अलग कर सकते हैं। अब फिजिकल मेथड कौन कौन से हैं ये आपने अच्छी तरह याद करना, ये शॉर्ट के लिए भी है। तो शॉर्ट में आता है फिजिकल मेथड्स पूछे जा सकते हैं कि मिक्सचर्स को किन फिजिकल मेथड की मदद से सेपरेट किया जाता है, उनके कंपोनेंट्स में अलग अलग कर सकते हैं। तो पहला है एवेपोरेशन, ठीक है, आप एवेपोरेट कर सकते हैं सॉल्वेंट को तो सोल्यूट पीछे रह जाएगा। नेक्स्ट है फिल्ट्रेशन, फिल्ट्रेशन की मदद से आप अलग कर सकते हैं। नेक्स्ट है डिस्टिलेशन, गर्म करके, क्रिस्टलाइजेशन, क्रिस्टल्स बनाकर, ठीक है। और नेक्स्ट है मैग्नेटाइजेशन, मकनातीस की मदद से मैग्नेटाइज, मतलब ये मैग्नेटिक और नॉन मैग्नेटिक जो चीज़ें हैं उनको सेपरेट करने के लिए यूज़ होता है। फॉर एग्जांपल, चले मैं एग्जांपल के तौर पे कहता हूँ, ये मेरे पास एक बर्तन है, इसमें मैंने रेत जो है वो डाल दी है, ठीक है, और इसके अंदर कुछ मैग्नेट, सॉरी आयरन, लोहे के जो पीसेज हैं मैंने वो डाल दिए। अब मैं जा इनको मिक्स कर दिया। अब मैं दोबारा चाहता हूँ कि जो मैंने इसके अंदर आयरन के छोटे छोटे पीस डाले थे वो अलग करूँ, तो फिर मुझे क्या करना पड़ेगा, मैं इसके अंदर क्या करूँगा, या ऊपर ऐसे मैग्नेट घुमाऊँगा। तो अब आपको पता है कि जो मैग्नेट होगा, मकनातीस होगा, वो लोहे के जो पीसेज होंगे छोटे छोटे उनको क्या कर लेगा, अपनी तरफ खींच लेगा, तो वो निकाल लेगा उनको बाहर, बाकी पीछे आपके पास क्या बच जाएगी, रेत बच जाएगी, ठीक है। तो ये Mixture क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास इसकी टाइप्स, ठीक है। ये इसकी जो टाइप्स हैं ये शॉर्ट आंसर क्वेश्चन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। काफ़ी दफ़ा पेपर में ये क्वेश्चन आया हुआ है कि homogeneous mixture और heterogeneous mixture में क्या डिफरेंस है। होमो का मतलब होता है सेम, एक जैसा, The mixture that have uniform composition, ऐसे Mixture जिनकी कंपोजिशन यूनिफॉर्म है, बिल्कुल एक जैसी हो, थ्रू आउट टोटल सारे की, आर कॉल्ड, उन्हें हम क्या कहते हैं, homogeneous. फॉर एग्जांपल एयर है हमारे पास, गैसोलीन या पेट्रोल है, और उसके बाद हमारे पास क्या है, आइसक्रीम है, ठीक है। अच्छा, इसकी सिंपलेस्ट एग्जांपल मैं फॉर एग्जांपल कहता हूँ, ये मेरे पास एक कोई बर्तन है और इसके अंदर जो है वो मैंने पानी डाला और उसके बाद इसके अंदर मैंने शुगर और साल्ट, नमक डाल दिया और चीनी डाल दी, उसको मिक्स कर लिया। मिक्स करने के बाद पूरी अच्छी तरह इसे मैंने मिक्स कर दिया। अब क्या करते हैं, इस जगह से एक सैंपल निकालते हैं और इस जगह से एक सैंपल निकालते हैं, दोनों को टेस्ट करते हैं तो पता चलता है कि दोनों बिल्कुल बराबर मीठे भी उतने हैं, उसके अंदर साल्ट भी उतना है, ठीक है। दरमियान से निकालें, जहाँ से भी इसका सैंपल उठाएंगे आप तो सारा सैंपल क्या होगा, एक जैसा टेस्ट होगा उसका। तो ऐसे Mixture को हम क्या कहेंगे, homogeneous mixture, ठीक हो गया। नेक्स्ट है हमारे पास heterogeneous mixture. हेट्रो का मतलब होता है डिफरेंट, मुख्तलिफ। The mixture that do not have uniform composition. अच्छा, इस डिफाइन में और इस डिफाइन में सिर्फ देखें एक लफ्ज़ का फ़र्क है। यहाँ पे हमने कहा यूनिफॉर्म कंपोजिशन होगी, ज़रूर होगी, ठीक है, और यहाँ पे हमने कहा कि यूनिफॉर्म कंपोजिशन नहीं होगी। इसका मतलब आप एक जगह से सैंपल उठाएंगे तो उसकी कंपोजिशन कुछ और होगी, दूसरी जगह से उठाएंगे तो कंपोजिशन कुछ और होगी। तो इस तरह के Mixture को हम क्या कहते हैं, heterogeneous mixture कहते हैं, ठीक है। The mixture that do not have uniform composition throughout, सारे की सारी जो कंपोजिशन है वो एक जैसी ना हो थ्रू आउट, तो उससे हम क्या कहते हैं जी, heterogeneous mixture. For example soil, ठीक है, रॉक, वुड। अगर आप रॉक की बात करें तो एक जगह से उसे उसका सैंपल लें, ठीक है, चट्टान का, तो वो उसमें कुछ और एलिमेंट्स होंगे, इस दूसरी जगह से सैंपल लेंगे तो कुछ और। इसी तरह जो लकड़ी है उसका भी एक पोर्शन अगर आप लेते हैं तो वहाँ पे कंपोजिशन कुछ और होगी, दूसरी जगह से सैंपल लेते हैं तो उसकी कंपोजिशन कुछ और होगी, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये आपने टॉपिक अच्छी तरह करना है, सिंपल सा टॉपिक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अल्लाह हाफिज़।